हेलो गाइज, मैं हूं गौतम और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं GJU Hisar के ऊपर। यानी कि यार आपको पता है एक बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है हरियाणा की, जो कि यहाँ पर फेमस है अपने साइंस और टेक्नोलॉजी कोर्स के लिए, वो है Guru Jambheshwar University Hisar. ठीक है, ये यार यहाँ पर मेरे ओपिनियन में तो बेस्ट यूनिवर्सिटी है अगर आपको यहाँ पर किसी साइंस या फिर टेक्निकल कोर्स के लिए अप्लाई करना है तो। सो गाइज चलिए इसके एडमिशन शेड्यूल के ऊपर हम बात कर लेते हैं। गाइज यहाँ पर जो इसके रजिस्ट्रेशन है वो ओवर हो चुके हैं, लेकिन अब बात करते हैं इसकी यहाँ पर जो काउंसलिंग की शेड्यूल है वो क्या है, कब यहाँ पर फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगी, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, उसकी फ़ीस कब जमा होगी, सेकंड मेरिट लिस्ट कब आएगी। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज मैं आ चुका हूं अपने गूगल क्रोम के ऊपर और यहां पर हम टाइप करते हैं GJU और चलते हैं Guru Jambheshwar University की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। सो गाइज यहाँ पर मैंने इसको सर्च किया और यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे ही Guru Jambheshwar University की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी, जो कि ये रही GJUST, यानी कि W W W dot G J U S T dot A C dot in. तो इसको हम ओपन करते हैं। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो ये ओपन हो चुकी है Guru Jambheshwar University Hisar. ठीक है, तो चलिए गाइज यहाँ पर नीचे चलते हैं और यहाँ पर देखिए ऑनलाइन एडमिशन। चलिए मैं इसको जूम करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। सो गाइज यहाँ पर देखिए मैं इसको जूम कर लेता हूँ रीड मोर पे करके, और ये नोटिस देखिए सबसे पहले ही पहले online admission counselling schedule for all under graduate programmes for academic session 2021-22। यानी कि यार यहाँ पर आप देख सकते हो यूजी कोर्सेज हैं जो यहाँ पर आपके ट्वेल्थ के बाद अप्लाई होते हैं, उनका यहाँ पर काउंसलिंग का शेड्यूल है वो आ चुका है। तो चलिए इसको यहाँ से डाउनलोड करते हैं और फिर आपको बताते हैं कि भाई कैसे क्या रहने वाला है। ठीक है, तो गाइज़ ये यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, इसको ओपन कर लेते हैं। सो गाइज़ यहाँ पर देखिए ये आपके सामने ओपन हो चुका है Guru Jambheshwar University का एडमिशन शेड्यूल या फिर कहें कि काउंसलिंग शेड्यूल 2021-22। तो यहाँ पर आपको नीचे एक टेबल दिखाई दे रही है जिसमें आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स लिखी हुई हैं कि भाई किस डेट को फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगी, किसको सेकंड आएगी। तो गाइज़ ध्यान से सुन लेना। यहाँ पर देखिए सीरियल नंबर वन पे display of tentative score for all candidates on website W W W dot G J U S T dot A C dot in for inviting objection. और इसके इधर सामने डेट दी गई है तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस से लेकर चौदह नौ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि तेरह सितंबर और चौदह सितंबर। तो गाइज़ कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपकी अगर फॉर्म में कोई गलती है या फिर कोई ऑब्जेक्शन उठाया गया है यूनिवर्सिटी की तरफ से, आपके पास मैसेज वगैरह आया है, तो आप तेरह और चौदह तारीख को, इन दो तारीखों को यहाँ पर ईमेल भेजकर अपने डॉक्यूमेंट्स की जो भी गलती है वो ठीक करवा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए गाइस यहाँ से आपकी काउंसलिंग की जो शेड्यूल है वो स्टार्ट होती है। सीरियल नंबर दो पे देखिए, display of provisional merit list and release of first seat allocation list या फिर first online counselling on website है वो यहाँ पर आपकी सोलह नौ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि यार आपकी यहाँ पर जो फर्स्ट काउंसलिंग होगी, फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगी वो आएगी सोलह सितंबर को, ठीक है। ध्यान से लिख लो भाई कहीं या फिर सुन लो, सोलह सितंबर को यहाँ पर आपकी पहली मेरिट लिस्ट आएगी, जिसमें यहाँ पर जिनका नाम आ जाएगा वो देखिए नीचे वाले पॉइंट में fee deposition through online mode for first counselling, ठीक है। वो डेट है यहाँ पर सत्रह नौ दो हज़ार इक्कीस से लेकर अठारह नौ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। यानी कि यार यहाँ पर आप सत्रह अठारह दो दिन उसकी फ़ीस जमा करवा सकते हो अगर आपका सोलह तारीख की लिस्ट में नाम आ जाता है, ठीक है। समझ गए? फिर से समझ लो एक बार, यहाँ पर सोलह तारीख को आपकी पहली मेरिट लिस्ट आएगी या फिर कहीं की पहली काउंसलिंग होगी जो कि ऑनलाइन होगी, उसके लिए आपको वीडियो मिल जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब रखो। जिनका नाम सोलह तारीख की लिस्ट में आ जाएगा उनको सत्रह और अठारह को अपनी फ़ीस है वो पे करनी है, ठीक है। ये बात हो गई first counselling first merit list की। अब यहाँ पर सीरियल नंबर फोर पे देखिए, release of second seat allocation list या फिर सेकंड काउंसलिंग या फिर सेकंड मेरिट लिस्ट, उसकी डेट है बाईस नौ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि यार बाईस सितंबर को आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट या फिर सेकंड काउंसलिंग होगी, ठीक है। और अब बात करते हैं जिसका नाम उसमें आ जाएगा सेकंड मेरिट लिस्ट में, यानी कि बाईस सितंबर को, वो यहाँ पर नीचे देखिए fee deposition through online mode for second seat allocation या फिर सेकंड मेरिट लिस्ट, वो है आपकी तेईस नौ और चौबीस नौ, यानी कि तेईस सितंबर और चौबीस सितंबर, इसके लिए भी यहाँ पर आप दो दिन तक फीस जमा करवा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं सिक्स नंबर पे देखिए, release of third seat allocation list या फिर थर्ड मेरिट लिस्ट, ठीक है। यानी कि आपकी जो थर्ड काउंसलिंग होगी उसकी जो लिस्ट आएगी वो आएगी अट्ठाईस नौ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि अट्ठाईस सितंबर। तो गाइज इसकी यहाँ पर जो फीस होगी वो नीचे देखिए आप, fee deposition through online mode for third merit list या फिर थर्ड काउंसलिंग, वो है उनतीस सितंबर और तीस सितंबर, यानी कि अट्ठाईस सितंबर को तीसरी मेरिट लिस्ट आएगी और उसकी जो फीस होगी वो आप दो दिन के लिए उनतीस और तीस के लिए जमा करवा सकते हो।
सो गाइस
ये है आपका GJU University Hisar का यहाँ पर काउंसलिंग शेड्यूल या फिर मेरिट लिस्ट शेड्यूल, जो भी आप बोलना चाहें, ठीक है। एक बार फिर से देख लो यार, अगर आपके समझ में नहीं आया तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ। Display of first seat allocation list या फिर फर्स्ट काउंसलिंग या फिर फर्स्ट मेरिट लिस्ट, यानी कि पहली लिस्ट आपकी सोलह सितंबर को आएगी। उसके बाद यहाँ पर उसकी दो दिन तक फीस जमा होगी, यानी कि अट्ठारह सितंबर तक।
इसके बाद यहाँ पर सेकंड लिस्ट है वो आपकी 22 सितंबर को आएगी। उसके बाद यहाँ पर उसकी भी फ़ीस दो दिन तक जमा होगी, यानी कि 23 और 24 को। इसके बाद यहाँ पर जो थर्ड मेरिट लिस्ट है या फिर थर्ड काउंसलिंग लिस्ट है वो यहाँ पर आपकी 28 नौ 2021 यानी कि 28 सितंबर को आएगी और उसकी भी फ़ीस है वो आप दो दिन तक जमा करवा सकते हो उनतीस और 30 सितंबर। यानी कि ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि भाई पूरे सितंबर यहाँ पर आपकी काउंसलिंग चलने वाली है। सो गाइज़ I hope आप सबका यहाँ पर नाम आ जाए, सबका एडमिशन हो जाए, ठीक है। तो ये यहाँ पर हो गई काउंसलिंग की बात। अब हम इसको स्क्रॉल करते हैं, पूरी पीडीएफ है गाइज ये, ठीक है। इसके नीचे यहाँ पर देखिए एक नोट दिया गया है, further schedule of online counselling if any and physical counselling will be announce later on. हाँ गाइज, यहाँ पर अगर यहाँ पर सीट बच जाती हैं तो फिर आपको बाद में बता दिया जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब रखो, ठीक है। इसके बाद नीचे देखिए गाइज यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, पाँच पेज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपके लिए पिक आउट करके ले आया हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए, ये कुछ इंपॉर्टेंट थी जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, ठीक है। वैसे वो पाँच पेज यार कौन पढ़ेगा भाई, उनमें कुछ ऐसा खास है भी नहीं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपके लिए ले आया हूँ। सबसे पहले देखिए पॉइंट नंबर फर्स्ट पे, if any candidate find any discrepancy in the tentative score calculated by the university then he and she can submit the objection through her registered email ID on the email ID. ये ईमेल आईडी दी गई है आपको, ठीक है। इसके ऊपर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स की या फिर अपनी एप्लीकेशन या फिर आपने जो भी ऑब्जेक्शन उठाया है वो भेजना है, ठीक है। इसके बाद देखिए सेकंड नंबर पे द एडमिशन और counselling for the under graduate programmes, यानी कि यूजी कोर्सेज जो आप ट्वेल्थ के बाद अप्लाई करते हो उनकी बात हो रही है, will be held through online mode in view of safety of COVID nineteen. हाँ ये मैंने पूरा पढ़ लिया गाइज, ठीक है। यानी कि यहाँ पर ये कह रहे हैं कि यहाँ पर पूरा जो प्रोसेस रहेगा आपके एडमिशन का वो ऑनलाइन रहने वाला है, कुछ भी ऑफलाइन नहीं होगा, ठीक है। यानी कि भाई आपको कैंपस जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर सब कुछ है वो ऑनलाइन हो जाएगा, मेरिट लिस्ट भी, काउंसलिंग भी, फीस सबमिशन सब कुछ, ठीक है। इसके बाद देखते हैं थर्ड पॉइंट। तो गाइज यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, वैसे मैंने पढ़ लिया तो मैं आपको बता देता हूँ। इस पॉइंट में ये कहा गया है कि भाई यहाँ पर आपके जो काउंसलिंग वगैरह है वो सब कुछ ऑनलाइन होगी और उसकी यहाँ पर जो डेट्स हैं उनके ऊपर ही होगी, ठीक है। ये नहीं है कि भाई आपने कोई लेट हो गया किसी रीज़न से तो आप बाद में जाके ऑफलाइन कुछ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स्थ पॉइंट सबसे नीचे है, वो यहाँ पर कह रहे हैं कि गाइज यहाँ पर आपको जो मेरिट लिस्ट है वो वेबसाइट पे मिलेगी, ठीक है, तो उसकी वीडियो हम बना देंगे। और जो सिक्स्थ पॉइंट है वो ये कह रहा है कि आपको फ़ीस है वो ऑनलाइन ही पे करनी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, ठीक है। वैसे आप वो पीडीएफ पढ़ सकते हो, लेकिन जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया है। अब एक बार फिर से देख लीजिएगा इस शेड्यूल लास्ट में जाते जाते। फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो आपकी रहेगी वो आपकी 16 सितंबर को आएगी, उसकी फ़ीस आप 17 और 18 को जमा करवा सकते हैं। सेकंड लिस्ट जो आपकी होगी वो 22 सितंबर को आएगी, उसकी फ़ीस आप 23 और 24 को जमा करवा सकते हैं।
थर्ड मेरिट लिस्ट होगी वो आपकी 28 सितंबर को आएगी, उसकी फ़ीस आप 29 और 30 को जमा करवा सकते हैं, ठीक है। सो गाइज आई होप आपको इस वीडियो को देख के सारे के सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर ऐसा हुआ है, वीडियो अच्छी लगी है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मोटिवेशन इंक्रीज कीजिए ताकि आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ बनाते रहें। और गाइज आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी, fees submission, merit list checking. Channel को आप सब्सक्राइब रखिए। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।